आपको माता माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक ऐसा अचूक दिव्य totka कह लीजिए, उपाय कह लीजिए, आपको देने वाली हूँ, जिसको करने से आपके घर में भी धन की बरकत शुरू हो जाएगी, आपके घर में धन टिकने लगेगा। उपाय पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त archana gupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे, संपन्न होंगे अपने परिवार के साथ। दोस्तों, हाजिर हूँ amrit ki bund और jadui akshar लेकर। इसके साथ ही आपको राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय दूंगी। जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए शुभ अंक लेकर आई हूँ। और इसके साथ ही आपको धन प्राप्ति के लिए, माता महालक्ष्मी को मनाने के लिए, आपके घर में धन की बरकत होती रहे, आपके धन के मार्ग खुलें, आप भी सुख संपन्न और वैभवपूर्ण जीवन जिएं, उसके लिए आपको अचूक उपाय कह लीजिए, totka कह लीजिए, आपको देने वाली हूँ। आप इस उपाय को करते हैं पूरी श्रद्धा और पूरे मन से तो आप धीरे धीरे पाएंगे कि आपके घर में धन टिकने लगा है, आपके घर में भी संपन्नता का वास हो गया है। दोस्तों, धन हमारी बेसिक ज़रूरत ही नहीं, हमारे जीवन का मुख्य आधार भी है। बिना धन के हम अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। वो ज़माने गए जब घरों में अन्न जल इत्यादि सब लोग गांव में रहते थे और जहाँ की खेती इत्यादि से काम चलता था, जहाँ धन की इतनी आवश्यकता नहीं होती थी। लेकिन अब हमारे जीवन में धन ना हो तो हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। हमें छोटी-छोटी हर विशेष बेसिक ज़रूरतों के लिए भी इतना धन तो चाहिए कि हमारी ज़रूरत की सभी इच्छाएं पूरी हो सकें। जब अपनी इच्छाओं को पूरा करना हो तो उसके लिए हमें विशेष धन की आवश्यकता होती है। हमारे यहाँ धन आए भी और धन टिके भी, तभी हम कहेंगे कि हमारे घर में माता महालक्ष्मी का निवास हो गया है। मान लीजिए आपकी कमाई तो हो रही है लेकिन आपके पास धन नहीं बचत हो रही है, तब आपके पास धन नहीं है, क्योंकि आप जब तक महीना खत्म होता है तब तक आपके पास धन समाप्त हो जाता है और आप फिर से परेशान होना शुरू हो जाते हैं। मैं चाहती हूँ कि आप कुछ ऐसे उपाय टोटके करते रहें जिससे कि आपके यहाँ भी माता महालक्ष्मी का निवास निरंतर बना रहे। दोस्तों, धन के लिए हमें निरंतर अपने घरों में हर महीने हर हफ्ते कुछ ऐसे विशेष उपाय टोटके करते रहना चाहिए जिससे कि माता महालक्ष्मी हमसे प्रसन्न रहें, क्योंकि माता महालक्ष्मी चंचला हैं, वो कहीं भी एक जगह निवास नहीं करती हैं। जहाँ उनका आदर नहीं होता या जहाँ उनको मनाने की कोशिश नहीं की जाती वहाँ से वो तुरंत चली जाती हैं। तो इसीलिए कहा जाता है, वेदों में भी कहा गया है कि माता महालक्ष्मी के लिए हर हफ्ते कुछ ना कुछ, जैसे शुक्रवार का दिन है उस दिन कीजिए, गुरुवार का दिन है उस दिन कीजिए, सोमवार को कीजिए, कुछ ना कुछ अपने घर में इस तरह के उपाय करते रहिए जिससे कि धन आए भी और टिके भी, आपके यहाँ आपकी कमाई के जरिए बने रहें। बड़े-बड़े करोड़पति अरबपति व्यक्ति भी इस तरह के उपायों को गुप्त गुप्त रूप से करते रहते हैं, किसी को बताते नहीं हैं, इसीलिए इनको टोटके कहा जाता है। टोटके का मतलब होता है कोई भी आपको टोके नहीं। तो इन उपायों को आप करते जाइए, लेकिन किसी से भी बताइए मत कि आप ये उपाय कर रहे हैं, क्योंकि जब आप इन उपायों के बारे में बता देते हैं तो टोक लग जाती है। टोक लगने से हमारे सारे कार्य बिगड़ने लगते हैं। जो हमारे लिए प्रॉस्पेरिटी ला रहे होते हैं, धन के मार्ग खोल रहे थे, वही उपाय हमारे लिए उल्टे होने लगते हैं। इसीलिए कहा जाता है अपने आप जो भी पूजा विधि कर रहे हैं, आप अपने लिए कोई विशेष उपाय कर रहे हैं, उसे बिल्कुल भी किसी से शेयर ना कीजिए, किसी को बताइए मत, क्योंकि इससे हमारी अपनी खुद की टोक लग जाती है और फिर हमारे वही कार्य बिगड़ने लगते हैं। दोस्तों, धन आगमन के लिए चाहे वो अंबानी हो, चाहे मार्क जुकरबर्ग हो, सभी अपने धन की निरंतर बढ़ोतरी के लिए जहाँ कर्ज लेते हैं वहीं ये धन प्राप्ति के लिए भी तरह तरह के विशेष उपाय, पूजा, व्रत इत्यादि करते रहते हैं, क्योंकि ये बड़े लोग हैं, ये बताते नहीं हैं। और हमें निरंतर ऐसा करते रहने से जहाँ माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं, हमारे घर में निवास करती हैं, तो उसके लिए मैं कुछ आपको उपाय तो दे ही रही हूँ। इसके साथ में आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए कि अपने घर को हमेशा साफ़ सुथरा और व्यवस्थित रखिए। घर फैला हुआ ना रहे, घर में कबाड़ इकट्ठा ना हो, घर में जूते चप्पल इधर उधर बिखरे ना रहें, घर में आपके यहाँ कमरों में चादर इत्यादि भी एकदम साफ़ सुथरे बिछने चाहिए, कहीं से कटे फटे ना हो। इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं, नियमित आपके घर में सफाई होती है, मुख्य द्वार आपका बिल्कुल साफ़ सुथरा और चमकदार रहता है, तो माँ लक्ष्मी आपके यहाँ निवास अवश्य करती हैं। मैंने पहले भी एक बार उपाय बताया हुआ कि माँ माता माँ लक्ष्मी को मनाने के लिए आपके यहाँ वो स्थिर रूप से निवास करें, उन्हें डेली आपको अपने मेन गेट पर जल के छींटे अवश्य देने चाहिए। मैं आपको दोबारा से एक वीडियो और बना कर दूंगी जिसमें मैं आपको वो विधि समझाऊंगी। इस उपाय को करने से ये इतना चमत्कारिक उपाय है, इससे माता माँ लक्ष्मी आपके यहाँ ठहर जाती हैं। दोस्तों, क्योंकि आप भी जानते हैं कि अगर आप किसी व्यक्ति को मनाते रहते हैं तब वो आपसे खुश रहता है और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करता है, और जब आप उसको नहीं मनाते हैं तो वो आपसे रूठ कर वापस चला जाता है। यही माँ माता लक्ष्मी के साथ में है। जब आप निरंतर अपने घर में सफाई रखते हैं, धूप दीप इत्यादि अपने मंदिर में जलाकर रखते हैं, माता माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करते रहते हैं, घर में कबाड़ इकट्ठा नहीं होने देते हैं, तो वहाँ लक्ष्मी माता स्वयं स्वतः ही प्रसन्न होती हैं और निवास करती हैं। मैं आपको जो ये totka देने वाली हूँ दोस्तों, इसको ध्यान रखिएगा, आपको किसी को शेयर बताना नहीं है, आप इसको शेयर कर दीजिए वीडियो को। आप कहिए कि ये वीडियो देखिए, आपको पसंद आए तो इस उपाय को करके देखिए। वो आपसे पूछे कि आपने किया है कि हाँ मैं करूँगा, लेकिन ये मत कहिए कि आप इसको कर रहे हैं, क्योंकि इससे आप जो उपाय कर रहे हैं जिससे आपको लाभ मिलने वाला है उसमें टोक लग जाएगी। अब मैं आपको ये उपाय बताती हूँ दोस्तों, बहुत ही चमत्कारिक उपाय है। आप इसे करेंगे तो आप कुछ महीनों बाद पलट कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपके जहाँ धन के मार्ग खुल गए, यानी कि आपकी बरकत होने लगी है, आपके जो बिजनेस है, आपकी चाहे वो नौकरी है, उसमें आपके प्रमोशन होने लगी है, आपके धन बरकत के मार्ग खुल गए हैं, साथ में आपके यहाँ अब धन की बचत भी होने लगी। सबसे मेन बात है, धन कमाना उतना मुश्किल नहीं है, धन को बचाना सबसे बहुत मुश्किल काम है, यानी कि धन को रोक के रखना बहुत मुश्किल काम है।
तो इसके लिए उपाय दोस्तों मैं आपको बताती हूँ। आपको इस तरह से एक इलायची लौंग लेनी है, फूल वाली लौंग होनी चाहिए, बिल्कुल भी कहीं से खंडित ना हो, बिल्कुल स्वस्थ स्वच्छ और साफ लौंग फूल वाली होनी चाहिए। एक हरी इलायची, आपको इस तरह से एक हरी इलायची लेनी है दोस्तों। अब इसको आप अपने सीधे हाथ की मुट्ठी में बांध लीजिए, इस तरह से इसको बांध लीजिए। अब मैं जो आपको मंत्र दे रही हूँ, इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः, ओम ऐं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः, ओम ऐं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। जाप करने के बाद दोस्तों इसको अपने माथे से लगाइए इस तरह से। उसके बाद एक पीला कपड़ा लीजिए, इस तरह से दोस्तों पीला कपड़ा लीजिए, इसमें इसको रखिए और इसको बांध दीजिए। इस तरह से इसको बांध के गांठ लगा दीजिए, इस तरह से इसमें गांठ लगाइए और इसको ले जाकर आपके घर में जहाँ भी धन रखा जाता है, वो तिजोरी भी हो सकती है, आपका गल्ला भी हो सकता है, आपके कहीं भी, अगर आप मान लीजिए आप डिजिटल पेमेंट करते हैं, आपके कोई धन नहीं है, तो 10-20 रुपये रखकर किसी स्वच्छ अच्छे से डिब्बे के अंदर इस पोटली को उसमें स्थापित कर दीजिए। कुछ सिक्के और कुछ पैसे रखकर, रुपए रखकर उसके संग इसको स्थापित कर दीजिए। और आप नियमित इस मंत्र का एक माला भी जाप कर सकते हैं, 21 बार जाप कर सकते हैं, 27 बार जाप कर सकते हैं। इस तरह से इस मंत्र का आप जाप करते रहिए निरंतर। हर पूर्णिमा पे या शुक्रवार को या शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को या पूर्णिमा से किसी भी दिन आप इस उपाय को शुरू कर सकते हैं। उसके बाद हर महीने की पूर्णिमा रख लीजिए, चाहे अमावस्या रख लीजिए, उस तिथि पर इस पोटली को निकाल कर लाइए। फिर से इसी तरह से इसको हाथ में रखिए, इसी मंत्र की एक माला जाप कीजिए, ओम ह्रीं श्री महालक्ष्मी नमः, एक मंत्र की माला जाप कीजिए, धूप दीप दिखा के इसको जाके फिर से वहीं पर स्थापित कर दीजिए। या आप निरंतर करते रहिए। एक साल पूरा हो जाने के बाद आप कहीं पे डेट भी नोट करिए। आप एक साल हो जाने पर या दीपावली पे इसको बदल भी सकते हैं, इनको प्रवाहित कर दीजिए, इसकी जगह नए वाले रख दीजिए, लौंग इलायची नए रख दीजिए। आप ये निरंतर करते रहेंगे, आप पाएंगे आपके यहाँ धन की बरकत शुरू हो गई है, माता महालक्ष्मी आपसे प्रसन्न होने लगी हैं, आपके घर बरकत के साथ साथ आपके घर में धन भी टिकने लगा है। बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है। टोकिए मत, आज ना खुद टोकिए, आप अंदर से अगर ये खुश होते हैं और आप अपनी ही टोक लग जाती है तो आप भी उस बात का ध्यान रखें। मन ही मन आप सोचने लगते हैं कि अब तो मेरे यहाँ धन की बचत होने लगती है, ये भी आपकी टोक है। तो बस माता महारानी, माता महालक्ष्मी से उनका ध्यान धन्यवाद कीजिए कि आप माता महालक्ष्मी मुझसे प्रसन्न हैं। बस इसी तरह से अपनी कृपा बनाए रखें। ये गुप्त प्रयोग है, इसे दोस्तों आप करेंगे तो आप पाएंगे कि बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है। इसे ज़रूर कीजिए। साथ में अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। उनसे कहिए कि इस वीडियो को देखें और इस उपाय को करना शुरू करें, क्योंकि हमें छोटी-छोटी से इन प्रयोगों से, जहां हमारा ना तो समय ही लग रहा है ना कोई धन खर्च हो रहा है, जिससे हमें बेनिफिट ही मिलने वाला है, तो अवश्य ही करते रहना चाहिए।
दोस्तों, इसके साथ ही अब मैं आपको आज का jadui akshar और amrit ki bund देती हूँ। मैं जो आपको प्रतिदिन amrit ki bund और jadui akshar देती हूँ, ये नौ ग्रहों पर आधारित हैं। प्रतिदिन की ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार किया जाता है। आपकी कोई भी राशि हो, आपके जन्मांग में ग्रहों की कोई भी अवस्था रही हो, ये भारत में, आप विश्व में किसी देश में रहते हो, आप किसी भी धर्म से बिलोंग करते हो, ये 10 वर्ष के बच्चे से लेकर 90 वर्ष तक के बुजुर्ग, यानी बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी और प्रभावी हैं। मात्र एक एक मिनट के प्रयोग है, इसमें ना तो आपका धन ही लगता है, ना कोई समय खर्च होता है। दोस्तों, जब आप इन प्रयोगों को निरंतर करने लगते हैं तो आपके नौ के नौ ग्रह संतुलित और व्यवस्थित होने लगते हैं। पीड़ित होते हैं तो पीड़ाएं शांत होती हैं, कमजोर होता है तो बल आता है। इसके साथ ही आपका चंद्रमा बली होने लगता है, आपका मन प्रसन्न रहने लगता है, आपकी ऑरा क्लीन होती है, आपकी सोच पॉजिटिव हो जाती है, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। जब इतने सारे आप इनसे लाभ मिलने लगते हैं तो आपके कार्यों में जो अड़चनें आ रही होती हैं वो स्वतः ही दूर होने लगती है, क्योंकि ग्रहों का सपोर्ट मिल गया, साथ में आपका चंद्रमा बली हो गया। आप अपनी उलझनों से बहुत ही जल्दी निकल आते हैं और आपके सारी इच्छाएं मनोकामनाएं शीघ्र पूरी भी होने लगती हैं। तो दोस्तों, इन प्रयोगों को आपको अवश्य करना चाहिए। 18 मार्च 2021 दिन गुरुवार यानी बृहस्पतिवार। आज का राहु काल है दो बजकर चौदह मिनट से तीन बजकर तैंतालीस मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। आज अभिजीत मुहूर्त का समय है बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर आठ मिनट तक। इस समय आप कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। दोस्तों, आज की amrit ki bund में आपको हल्दी का टीका अपने माथे पर अवश्य लगाना है। इसके साथ ही आपको एक हरी इलायची का सेवन करना है। प्रयोग पूरा हुआ। आज का jadui akshar है हनुमान वाला हा। दोस्तों, इस तरह से हनुमान वाला हा, इस हा शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर रेड कलर के पेन से कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। 24 घंटे तक लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द देती हूँ, आप इसको फिर से लिख लेंगे। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं, छोटी सी सफ़ेद कागज़ चीट लीजिए, रेड कलर के पेन से लिखिए, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रख लीजिए। 24 घंटे तक साथ रखिए, दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। प्लीज़ इसे नाली में ना बहाएं। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका हा ही होना चाहिए। दोस्तों, आप मेरे ये प्रयोग कर रहे हैं, आपको कैसा अनुभव हो रहा है मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। वीडियो को लाइक अवश्य करें, साथ में कमेंट में जय माता दी, राधे राधे अवश्य लिखें, क्योंकि मैं हर, अ, कमेंट्स का आपको उत्तर अवश्य देती हूँ। तो आप अधिक से अधिक कमेंट करें, मुझे अच्छा लगता है, मुझे मोटिवेशन मिलता है। शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड सर्कल में, सोशल मीडिया अकाउंट पर। आपको मैं कुछ अच्छा बता रही हूँ, आपको कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ जो आपके जीवन में लाभकारी हैं। तो मेरे इस चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल से नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर कर लें, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और उस नोटिफिकेशन से आप मेरे वीडियो को देख सकें।
इसके साथ ही दोस्तों, आप मुझसे कुछ महत्वपूर्ण अपने जीवन की समस्याओं के बारे में जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five. इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं। अब जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनका ये वर्ष शुभ हो, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। वो बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग जिनका की बर्थडे है, वो पति पत्नी जिनकी की मैरिज एनिवर्सरी है, किसी भी वर्ष में अगर उनकी मैरिज एनिवर्सरी या बर्थडे है वो इस प्रयोग को करेंगे। एक वाइट कलर के पेपर पर हल्दी से थ्री नंबर यानी कि तीन का अंक लिखेंगे और उसको फोल्ड करके अपने पर्स या पॉकेट में रखेंगे। बच्चे अपने स्कूल बैग में रखेंगे तो ये अंक उनको वर्ष भर शुभता प्रदान करता रहेगा। दोस्तों, मैं जानती हूँ जो मैंने आज आपको चमत्कारिक वीडियो ये लक्ष्मी माता को मनाने का आपको लौंग और इलायची का आपको ये विशेष प्रयोग दिया है, आशा करती हूँ आप लोग ज़रूर करेंगे। इसमें अधिकांश होगा ये कि इसमें से केवल टेन परसेंट व्यक्ति ही इस प्रयोग को करेंगे, क्योंकि मैं जानती हूँ क्योंकि जिन पे माता महालक्ष्मी को मेहरबान होना होगा वो इस प्रयोग को सुनते ही करने के लिए तैयार हो जाएंगे। और अधिकांश यानी कि नब्बे प्रतिशत लोग ये होगा इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड तो कर देंगे लेकिन करेंगे कुछ नहीं, क्योंकि देखिए भाग्य को चलाने के लिए हमें अपने आप को भी बदलना होता है, हमने अपने आप से प्रयास करने होते हैं। क्योंकि जहाँ गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर। फल की इच्छा करनी भी चाहिए क्योंकि धन जो हमारी ज़रूरत है वो हमारा अधिकार है जो हमें मिलना ही चाहिए। तो अगर आप प्रयास करेंगे तभी तो आपको मिलेगा। तो आप, मैं आशा करती हूँ आप इस वीडियो को देखेंगे भी और शेयर करेंगे, साथ में इस प्रयोग को ज़रूर करेंगे, आजमाएंगे ज़रूर, जिससे कि आपको इससे फ़ायदा मिले। आपको फ़ायदा मिलता है तो मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। दोस्तों, अब मैं कल फिर मिलूंगी अपने amrit ki bund और jadui akshar के साथ। धन्यवाद।